नमस्कार, आप देख रहे हैं Trending Story With Naghma. आज राजनीति में कभी संसद के अंदर तरह तरह के बयान आ रहे हैं जिनके ऊपर हंगामा मचा हुआ है। कहीं कांग्रेस BJP से माफ़ी मांगने कह रही है, कहीं BJP कांग्रेस से माफ़ी मांगने कह रही है। तो सबसे पहले तो कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, जिन्होंने कहा कि स्वतंत्रता संग्राम में कांग्रेस ने जितनी शहादत दी है, BJP ने इसमें क्या किया, तो उसे लेकर एक हंगामा शुरू हो गया है कि मल्लिकार्जुन खड़गे जो हैं वो माफ़ी मांगे। खड़गे का कहना है कि मैंने ये बयान संसद के बाहर दिया है, दूसरे जो कहा है वो सच है और मैं अपने बयान पे टिका हूँ। बहरहाल बयानों की बात करें तो एक और बयान जिसके ऊपर ज़्यादा हंगामा मचा हुआ है वह है कांग्रेस नेता अजय राय का। अजय राय वही हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री के खिलाफ 2014 में बनारस से चुनाव लड़ा था। अच्छे खासे दबंग नेता हैं, मुख्तार अंसारी से इनकी पुरानी दुश्मनी रही है और ये कांग्रेस के नेता हैं। इन्होंने ऐसा क्या कह दिया है जो एक हंगामा मचा हुआ है? अजय राय ने Smriti Irani के लिए एक बयान देते हुए एक शब्द इसका इस्तेमाल किया, लटका झटका। उन्होंने कहा कि ये आती हैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में और यहाँ पे लटका झटका दिखा के चली जाती हैं। तो कोई वरिष्ठ नेता या जिसकी कोई हैसियत है समाज में, उसे क्या इस तरह के शब्द इस्तेमाल करने चाहिए? वैसे अगर अभद्र भाषा की बात करें, राजनेताओं द्वारा, नेताओं द्वारा इस्तेमाल किए गई अभद्र भाषा, तो इसकी तो कोई सीमा ही नहीं है। संसद के अंदर हो, संसद के बाहर हो, इसके तो लंबा इतिहास है। और अजय राय के इसके ऊपर क्या तर्क है? अजय राय इसमें सफाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि माफ़ी तो वो नहीं मांगेंगे इसके ऊपर, क्योंकि ये तो बड़ी आम बोलचाल की भाषा है। बनारस में तो इस तरह का शब्द लटका झटका आम बोलचाल में इस्तेमाल होता है। अब अजय राय तो ये जानते ही होंगे कि बनारस में आम बोलचाल में कैसे कैसे शब्द इस्तेमाल होते हैं, उसके लिए तो फिर वो काशी का अस्सी पढ़ लें और समझ लें कि क्या क्या इस्तेमाल होता है। जो आप में से जिन लोगों ने जाना पढ़ा है वो जानते ही होंगे। तो खैर, हर बार स्तर इतना गिरता है कि हर बार लगता है कि इससे ज़्यादा बुरा तो नहीं हो सकता। बहरहाल अभी जो अजय राय ने कहा है वो पहले बहुत सारी बातें जो कही गई हैं उसके हिसाब से तो कमी है, लेकिन इस पर आपत्ति है। मुझे तो ये आपत्ति है क्योंकि बहुत हल्का शब्द है ये, इससे बचना चाहिए था। और क्या अजय राय इस तरह का शब्द किसी पुरुष सांसद के लिए, विधायक के लिए इस्तेमाल करते कि वो आते हैं और लटका झटका दिखा के चले जाते हैं? Smriti Irani का जो टेलीविज़न करियर रहा है, उनका जो बतौर एक एक्ट्रेस इतिहास रहा है, उसको कांग्रेस भूलने को तैयार नहीं। ठीक उसी तरह जैसे BJP सोनिया गांधी के इटालियन ओरिजिन को भूलने को तैयार नहीं। आज भी कहा गया कि ये नकली कांग्रेस है, ये तो इटालियन कांग्रेस है। तो सोनिया गांधी को ये बार बार साबित करना पड़ता है कि वो अब इतने सालों के बाद, दशकों के बाद इटालियन हैं, इटालियन नहीं है। बहरहाल महिलाओं के खिलाफ बयानों की जो बात है तो उसमें याद कीजिए कि इसमें ऐसे ऐसे बयान दिए गए हैं पहले भी, और ये सभी पार्टी, इसमें कोई पार्टी के नेता किसी से कम नहीं, किसी ने कोई शालीनता नहीं बरती।
एक बार संसद में आपको याद ही होगा 2018 की बात है शायद, कहा गया रेणुका चौधरी के हंसी पर कि रामायण की याद आ गई, यानी एक तरह से तंज किया गया कि वो शूर्पणखा जैसे हंस रही हैं। कभी कहा गया कि कांग्रेस की विधवा, तो ये कौन सा शालीन बयान है। कभी कहा गया 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड, क्या इसमें कोई शालीनता झलकती है? सोचने वाली बात है। कभी समाजवादी पार्टी के बड़े नेता रहे आजम खान ने जया प्रदा के लिए बहुत अजीब गरीब बयान दिए, बार बार इसे दोहराना भी बुरा लगता है। कहने का मतलब ये है कि कांग्रेस हो, BJP हो, समाजवादी पार्टी हो, जो पुरुष नेता हैं वो स्त्री विरोधी भाषा इस्तेमाल करने से चूकते नहीं और बहुत आसानी से ऐसे शब्द इस्तेमाल करते हैं जो वो किसी पुरुष के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। और बाकी जगहों की तरह ही राजनीति में जो महिलाएं होती हैं उन्हें अपने काम को साबित करने के लिए, अपनी अपने काम को गंभीरता से लोग लें उनके काम को, इसके लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि टिप्पणियां अक्सर उनके किरदार, उनके कपड़ों, उनके इतिहास को लेकर की जाती है, जो बहुत ज़्यादा स्त्री विरोधी है। और उम्मीद यही करते हैं कि बराबरी की बात होगी, समान अधिकार और बराबरी का सुलूक, इसकी कम से कम अपेक्षा तो ज़रूर रखनी चाहिए अपने काबिल नेताओं से। तो आज इतना ही, धन्यवाद।